आज बनाते हैं चटपटी, मसालेदार, आसानी से बन जाने वाली चिकन तंदूरी की रेसिपी। इसे बनाने के लिए ओवन की ज़रूरत नहीं है। हम इसे तंदूर करेंगे प्रेशर कुकर में। तो यहाँ पे मैंने चिकन ले लिया, जिसमें मैंने गहरे गहरे कट्स लगा दिए ताकि मसाला अंदर तक जा सके। तो अब तंदूरी चिकन का मसाला भी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले लिया है सरसों तेल, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गोलकी पाउडर, आधी चम्मच पाउडर हल्दी, एक चम्मच तंदूरी मसाला पाउडर। फिर यहाँ पे मैंने डाला है दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। फिर डालेंगे दही तीन चम्मच, ये घर की जमी हुई दही है। फिर डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, फूड कलर ये ऑप्शनल है। उसके बाद मैंने एक बड़ी चम्मच मैदा डाल दिया, आप चाहे तो बेसन या फिर आटा भी डाल सकते हो। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला में लम्स नहीं होना चाहिए, इसे बिल्कुल अच्छे से मिलाना है। और अब डालेंगे नींबू। नींबू डालने से आपके चिकन में टेस्ट बहुत ही अच्छी आएगी। तो मसाला बन के तैयार है। चिकन को इसके ऊपर रख देंगे और मसाले को अंदर तक लगा देंगे बिल्कुल इसी तरह से। जहाँ पे गहरे गहरे कट्स थे वहाँ पे भी मसाला अच्छे से लगाना है। यहाँ पर मैंने चिकन के लेग को धागा से बांध दिया था। चिकन को अब मैरिनेट करने के लिए मिनिमम दो घंटे के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कुकर में स्टैंड रख दिया इस तरह का। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक प्लेट रखा है और फिर चिकन को भी इसके ऊपर डाल देंगे। हम लोग इसे प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो कुकर का ढक्कन का वेसल निकाल देंगे और रबर भी निकाल देंगे। और इसे तंदूर करने के लिए 40 से 45 मिनट तक लो फ्लेम में पका लेंगे। तो अब चिकन को देख लेते हैं। चिकन बिल्कुल अच्छे से बन के तैयार है, अंदर से ये पूरा पक चुका था। तो अब चिकन को आग पर सेक लेते हैं बिल्कुल इसी तरह से। अगर आप चाहें तो ये स्टेप को स्किप करके कोयले का धुआं भी लगा सकते हैं। तो हमारा तंदूरी चिकन बनके तैयार है। अब इसे एक प्लेट में सर्व करेंगे मसालेदार प्याज के साथ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।